इस क्वेश्चन में देखो x plus one x plus two ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स हैं, x plus two thousand twelve तक इन सभी का प्रोडक्ट दे रखा है। तो आप लॉग ले लीजिए यहाँ पे, जैसे ही आप लॉग लोगे तो आपको ये मिलेगा लॉग वाई। इधर जब लॉग लूँगा ना मैं तो ये ब्रेक हो जाएगा ऐसे, log of x plus one, log of x plus two, ऐसे करते करते log of log of x plus two thousand twelve. अब इसको डिफ्रेंशिएट करो, वन अपॉन में वाई इंटू में d y by d x, one upon x plus one, one upon x plus two, up to x plus दो हज़ार बारह तक। तो d y by d x की वैल्यू कितनी आएगी यहाँ से, वाई। अब इधर एलसीएम ले लो आप, एलसीएम वैसे लेने की ज़रूरत तो है नहीं, है ना, एलसीएम लेने की ज़रूरत नहीं है। वाई डैश जीरो पूछा है हमसे, ठीक है, तो ये हमारे पास जो आया है वो आया है y dash x, y times one upon x plus one, one upon x plus two, up to one upon x plus two thousand twelve. Y dash of zero, तो वाई डैश ऑफ जीरो जब मैं निकालूंगा तो वाई डैश ऑफ जीरो, तो देखो यहाँ पर जो वाई की वैल्यू आएगी वो तब आएगी जब जीरो हम इसमें पुट कर रहे होंगे। तो जब आप वाई ऑफ जीरो निकालोगे ना, वाई ऑफ जीरो, तो ये तो सब जीरो हो जाएंगे, यानी कि one dot two dot three up to two thousand twelve, यानी कि टू थाउजेंड ट्वेल्व का फैक्टोरियल आ जाएगा ये। तो यहाँ पे क्या आएगा मेरे पास, दो हज़ार बारह का फैक्टोरियल, दो हज़ार बारह का फैक्टोरियल, और जब आप जीरो पुट करोगे तो वन अपॉन में वन, वन अपॉन में टू, वन अपॉन में दो हज़ार बारह, ठीक है। दो हज़ार बारह का factorial one plus one upon two, one upon three, दो हज़ार बारह तक।